Gyaarah Gyaarah का सीजन टू क्या आएगा, नहीं आएगा, और अगर आएगा तो कब तक हमें देखने को मिलेगा? सबसे पहला ही सवाल यही निकल कर आता है, क्योंकि जिस जिसने इस सीरीज़ को देखा और जिस जिसने एंडिंग को देखा वहाँ से उत्सुकता और बढ़ गई कि आखिरकार एंड में क्या हुआ, क्योंकि जिस तरीके से एंडिंग छोड़ा जाता है ओपन एंडिंग है, और वहाँ से सीजन टू की पॉसिबिलिटीज़ बिल्कुल है। क्योंकि आपको बता दूं कि सीजन टू इसका आने वाला है या नहीं है, तो उसकी सबसे पहले आपको जानकारी दे दूं कि ये सीरीज है कोरियन वेब सीरीज सिग्नल का रीमेक, यानी सिग्नल का सिर्फ एक सीजन ही आया है। जी हाँ, जो कोरियन वेब सीरीज है उसका सिर्फ एक सिग्नल, एक सीजन ही आया है, यानी इसका भी सिर्फ एक सीजन आया है। उसका जब दूसरा सीजन आएगा तो शायद मेकर इसके चाहेंगे कि दूसरा सीजन लेकर आया जाए। तो ये क्या उतने देर का वेट करेंगे या पहले लाया जा सकता है? तो मुझे नहीं लगता कि ये पहले लाएंगे, और लाएंगे ज़रूर, क्योंकि जिस तरीके से ओपन एंडिंग छोड़ी गई है और सीज़न कंप्लीट नहीं हुआ है और सीज़न वन को लोगों द्वारा पसंद भी किया जा रहा है, तो मेकर ज़रूर चाहेंगे जी फाइव के कि जी फाइव के पास वैसे भी बड़ी-बड़ी वेब सीरीज नहीं है कोई, अगर देखे तो Gyaarah Gyaarah एक आई है और जिसमें शानदार कहानी को प्रेजेंट किया गया है टाइम ट्रेवल को, और इस तरीके से अगर देखें तो सीजन टू लाना बनता भी है इनका। और अगर सिग्नल टू जो कि माना जा रहा है कि शायद 2025 के शुरू में ही आपको देखने को मिल सकता है या 2024 के आखिरी में, तो शायद उसको देखकर उसको अपनाकर वो जल्दी से काम शुरू कर दे, क्योंकि राइटिंग पे काम तो होगा नहीं। राइटिंग पे आपको अगर रीमेक बना रहे हो तो आप राइटिंग पे उतना काम तो सोचने वाली बात नहीं। हाँ, कुछ फेरबदल कर सकते हैं, कुछ अगर प्लॉट में अगर कहें तो, तो वो शायद फेरबदल हो सकता है। सिग्नल टू हो सकता है कि आएगा, उसके बाद ही इसके शूटिंग पर काम चलेगा, और उम्मीद है कि लंबा इंतज़ार ना करना पड़े, लेकिन करना पड़ सकता है, क्योंकि अभी सिग्नल टू आएगा, उसके बाद कहानी थोड़ी सी फेरबदल की जाएगी, उसके बाद शूटिंग होगा, उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन होगा, तो उम्मीद है कि जल्दी आए, उसके बाद ही एक तरीके से सिग्नल टू पर Gyaarah Gyaarah के सीजन टू पर काम शुरू हो। लेकिन आएगा ज़रूर, ये आपको मैं कंफर्म कह सकता हूँ कि बिल्कुल आएगा, क्योंकि सीजन वन को लोगों द्वारा पसंद किया गया है और जी फाइव ज़रूर चाहेगा कि इसका सीजन टू लाया जाए।